हेलो, नमस्ते, आज़को येस वीडियो मां हामी येवटा पारासाइटिक और्गनिजम लाई अस्टडी गरने हो, जसको नाम हो जी आर्डिया, जी आर्डिया इंटेस्टाइनलिस, अथवा तेसे लाई जी आर्डिया लैमलिया पनी हन्छन, जी आर्डिया एक किसिम को यून उनिसेलर माइक्रोस्कोपिक पारासाइट हो, अनि येसको प्रकोप डेवलोपिन कंट्री जरुमा बढ़ी देखी जा, कारण के होना सक्षन, तो उसको ट्रोफिकल टेंपरेट रिजन्स, प्लस अन्हाईजनिक हैबिट्स, जी आर्डिया इंटेस्टाइनलिस, अथवा जी अन्हाईजला पहनाले फ्लैजला बीरिंग, येसमा आठोटा फ्लैजला होन्चन, लामो धागो जस्तो, जी आडिया को यहाँ डाइग्राम और येस डाइग्राम मां हेडने होगने, शैफरल लॉंग थ्रेडलाइक स्ट्रक्चर सामिह देलाया चन्यों ये लामो थ्रेडल ये मंतर गाऊँचन, जीनस जी आडिया रा स्पिसीज लेंबलिया अत्वा जी आडिया इंटेस्टाइनलेस, ये पारासाइट को हमिले हरनू पढ़ने हो, हैबिट, हैबिटाइट, डिस्टिबिशन, उसको बोडी स्ट्रक्चर बने को मॉर्फोलोजी, लाइफ साइकल, र ये आडिया इकजाम मां लॉंग कोश्चन को रूप मां सोद्न सक्षन, डिस्टिबिशन को हिसाबले हरने होगने, जी आडिया कोस्मोपॉलिटन इन डिस्टिबिशन, विस्टु को करीब-करीब हरे कंट्रीज मां भेटिने तरह मोर कमन एन ट्रोपिकल, सब्रोपिकल इन हरु खास अन्हाइजिनिक कंडिशन मा भॉसने मानिशरु मा बढ़ी भेटाँ चन, बढ़ी प्रिवाइलेंट चिल्रन अरुमा, बच्चा हरुमा, कारण के होला इन हरुको अन्हाइजिनिक फीदिग हैबिट, द्रिंकिंग वाटर कंटामिनेशन, फूड कंटामिनेश वीुवा ज्यार्डां मुचां नहां वाटर कंटामिने घ्यार्टेय, ज्यार्डा को हैबित हरु कर्दा हरुमा, बच्च्टम्लिफर हरु में प्रिवाइलेंटु अपना रिम्रिवा भाएजिच्विए प्रिवारा फिको गандमójका, यह को आमा, आम्रिवा सिरोट भेता अ इंटस्टाइन मा भी तिने, और अनि इसलाई, ग्रैंड ओल्द मैं और इंटस्ताइन पनी वंचन, एक चोटी इसको इंटस्टन भायु हने लामु समय सम्हा रही रहन चन तो थिसाब ले इसलाई, ग्रैंड ओल्ल्डम अथ ओल्लेस्ट परशाइट को हिसाब ले बनना सगें it is an intestinal parasite causing a disease GRDSS GRDSS is found in the duodenum and upper part of the jejunum this is a small intestine in the duodenum and upper part of the jejunum and upper part of the vertebrate animal GRDSS is the intestinal endoparasite this is a morphology this morphology is an external feature unicellular parasite this parasite is in two forms this is a trophozoite form or a cystic form this is a trophozoite form this is a cystic form trophozoite stage is a feeding stage this is a pathogenic stage this is a pathogenic stage this is a cystic stage is an infective stage this is an infective stage in the human body the parasite transfer is in a cystic stage so one by one this is a trophozoite stage this microscopic unicellular shape is almost a racket shape tennis racket handle to chai na tada isko shape ushti kishim ko dekhin chao one end broad, rounded another end narrow, pointed this is a racket shaped microscopic stage having bilaterally symmetrical body bilaterally symmetrical right side, left side almost similar it is rounded anteriorly and pointed posteriorly in lateral view it appears like a longitudinally split pier apple atpah pier yis lai longitudinal way maa kaatne hoogane yiyo isko shape almost uste hi hisaab ko dekhin chao it measures about 10 to 16 mu in length length limbai ko iza able 10 to 16 mu yis ko diameter 7 mu wadle yis ko dorsal side convex and concave ventral side be as a central sucking disc yis maa sucking disc wala zun area ho tyas lhe attachment dhin chan host ko intestinal tissue mao सूंवं धियंग है. EACH LATTERAL SIDE बड़ेस फोर- weirdly है, छारो टा- Peachंड इस अवे तोल हूरे फोर-开चला,श मटा LATERAL ॉच वी prima ऋपचा टोल है बड़ेसे बाता की देकिं kalau, अन्य गा штरी पाट अरी स्वारो ले को टेकिन है वह बेसल ग्राणिल यहांँ स्वाट लागा हो दुवता बेसल ग्राणिय। नुकलीयस है जोरी को देखें को दुए वदा नुकलीयस देखिए रहे हैं यह बोडी को जुन लोंगिचुनल अक्षिस हो, यह मेरियन लोंगिचुनल अक्षिस यहां देखेंचा दुई वटा एग्जुस ताइल्स, यह यह वन पर एग्जुस ताइल लाइ क्रोस गरने, यह से रिजन मा देखे राया है, हमें पारा बेसल बोडी, यह सपे डृस्प्रिप्शन मा यह से हिसाल ले थे सरहिंगरने हो, हमेर बोडी हो, अंटेर पार्ट बेर्स अपयर अपर अपर रौनेट नुकली द्योटानुकली अंटेर साइड महू चरोमा चरोमत्रइट बारब अथवा पारा बेसल बॉड़ी इस अफें नियर दे मिल एक्रोस एग्जों। यहां देखिराइचा. By the rapid movement of the flagella, the trophozoites move actively from place to place. And by applying their sucking disc to epithelial surfaces, they become firmly attached. So, attachment को लागी निरुचंग अर्चंग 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 रिस्क लागी और मुव्मेंट को लागी इनिर जांगा फ्लाजला चान यो ट्रोफोज्वाइट यसरी अक्टिव फीदिंग स्टेज, पैक्सजेनिक स्टेज, लार्जर इन साइज, रैकेट सेट अनि और को रूप, और को रूप, जियाडिया को, सिस्टिक स्टेज, सिस्ट मने को आउटर कपरिंग, सिस्ट वाल, रेसिस्ट कपरिंग भया को, अन्फेबराबल कंदिशन मा, ट्रुफोजवाइट स्टेज, सिस्टिक स्टेज मा चेंज गर्चान, यसले आपनो सपई फ्लाजला लाई, विच्ट्रा गर्चान, रभ बोडी भित्रतां चान, एक्जोनीम मा, यो प्रोटेक्शन दिने गर्चान, मुष्ट कंदिशन मा, यो लाम समय सम्मा एक्टिव रही रहने, बनाले भायाबूल रही रहने, इन्फेक्शन गर्ने की सिंपो, यो सिस्टिक स्टेज, नन फीदिंग स्टेज हो, तरह यो इन्फेक्टिव स्टेज हो, यो नन फीदिंग नन पैथोजनिक रुको लगशने देखाऊ देना और यो वोस्ट को इस तूल संगा प्राय बाहर गई आल चान शीष्ट विद्र एंटेरियर इंड मां दूई अथवा चार ओटा निकलिया देखें चाहिए बनाले शीष्टी के इसको क्रम मां इसको निकलियास डिवाइड ग कर्ड ब्रिसल्स को हिसाब ले देखे राया चाहिए यो सिस्टिक स्टेज ओवल इंड शेप और यसको साइज भनने होगने ट्वैल्व म्यू बाइट म्यू इन लेंध एट म्यू इन डामेटर यह सरी दूइवटा रूप मां भेटी ने यो जियार्डिया लैंबलिया जैस इसको ट्रोफोजवाइट स्टेज पैफोजेनिक सिस्टिक स्टेज इन्फीकिव स्टेज जियाडीया को लाइवशाइकिल हरने होगने जी आडिया मोनो जेनेटिक पारसाइट हो इसलिए आप्णों लाइवशाइख यह उस्ट मा पूरागरियाल जैसलिए द्रिएवटा ह जुन पारासाइटलाइज चाहिंचा तेसलाए वन चान डाइजेनेटिक तेरो जी आड़ीया मोनोजेनेटिक हो वनली वन होस्ट मैन रिक्वायरड फार्द कम्प्लीटिंग दालाइप साइकल इन्फेक्टिव सिस्ट बॉडी भीत्र आऊँचन कंटामिनेटेट फूड एंड वाटर को माध्यमले जुन सिस्टिक स्टेज इन्फेक्टिद पर्शन को फीकल मैटर संग बाहरा निसकन चन त्यों बाहरा गयो लामो समय सम्मा भायाबूल रही रहने कुने तरीका ले इन्फेक्टिव सिस्टिक स्टेज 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 इन्फेक्टिव सिस्टिक्टिव सिस्टिक्टिव स्टेज मेचियर भायपस्य भीरीस यहां तब दीस आपले तो यह साबले, first nuclei divide, शले मंचान, कारियो कीनसे, अनि देन, cytoplasm divide, यो जून आओर कवरिंग, यो membrane, cell covering, वीच मा चन्सेट गर्शन, जारे तीरवाट नया फ्लेजला अरुपनी देपलप गर्शन, र सपे structure सरू develop गर्शन, before separation of the body, so single mother cell, longitudinal binary fission बात, दीवटा daughter cell बनाऊचन, यह सरी इन रू rapidly multiply गर्शन, so your rapid multiplication ले गर्दा, इन रू को colony, ठूलो समू, थोड़ई समय मता यारंचन, यहां लेखेचा, these multiply in large number by longitudinal binary fission and colonize in the duodenum, to avoid the high acidity of duodenum, duodenum मा acidity यदी बढ़यो हने, जी आडिया ओफन enters the bile duct, तेह हुन चन लिवर बाता हुने common bile duct, so यो केले काहें, bile duct भीत्रपनी गया जा, with the help of sucking disc, the parasite attaches to the intestinal fold and may invade mucosal tissue, mucosa भीत्रपनी जाना सक्षा, unfavorable condition मा, trophozoite undergo incystement, बनाले cystic stage मा change हाँचन, the flagella are retracted and a thick resistant wall is secreted around the body, I will just discuss करेको, trophozoite change होदा, आपनो flagella हरु भीत्र retract हाँचन, अनि आपनो वरी परी, cyst wall बनाऊचन, resistant wall, परसाइटले आपहें, अनि यसे लाई बनाचन, cystic stage, inside the cyst wall, the cell divides into two, insistment often occurs in large intestine, and the cysts pass out with fecal matters, अब यो भाहर गायो, cystic stage, रवेट गर्चन, और को होस्त समाः पुग्ना गाई, So, mode of infection के होना सक्षान, को नहीं मानिस, कसरी infected हुन चन्त, sources of infection are the fecal matters of infected person, cystic stage, infected person को स्टूल संगा भाह रहा हुचन, so fecal matter नहीं source of infection हो, अनि transmission of cysts takes place through contaminated food and water, contaminated bhojan, paani ko madhyam le, and tamiba paani, तैसे हिजाबले सर्ने गर्षान, flies and wind may serve as vectors, यसमा certain insects सरू, अथवा तयो wind पणी भेक्टर को रूप मा काम गर्णा सक्षान भनाले, इसलाई सर्ना सक्षान, अब हरने, GRD या ले काज गरने pathogenesis, बनाले, कस्ता किसिम का problem सरू, कस्ता किसिम का symptom सरू, यसले create गरनाँ सरू, GRD या ले जुन disease लगाँच, infected person लाई, तैसला वन्चन GRD असिस, एक मां खासी लग्षान हरु देखी देना, कही मात्रशन, 24-10 वता मात्रशन भने, खासी symptom देखाव देना, वाइल इन, severe infections, the patient shows several intestinal disorder, अब यो, intestinal disorder, digestive problems रहुना सक्षान, एक मां कुनकुन हुना सक्षान था, इस इंक्लिवड माल एब्सॉर्प्चन, कुप उषान, भीग खाई तरह उसको जीवह माल जागेया चाई ना गाल आप्सर्ब्स्ट्पिश्ट्पुश्ट्पिया कहीं है एक स्टुल्ती मेडी चेर्पर्दा चेर्प्टिश्ट्ट्पिया नार्ग है एक परसाइट ले खास तोक्सिक सस्टांस विटे गर शहनुच आप सान्स विफिन किसम के ऐलर्जी जरुपने देखुँचान। सुम्टाइम जियाइडिया में कोलोनाइज इन गॉल ब्लाडर जय कोलडर गाल फिछान। यसले के कायुच गर शहन था जणुचान। जस्ता शिम्टम्स रूले आँचान। चिल्रेन में डेवलप ग्रोनिक डायरिया और वेट लॉस इसको इन्फेक्शन बच्छार में वेट लॉस पनी देखेंचा और अनी क्रोनिक डायरिया बेखेंचा तो यो पैथोजेनेसिस हो जी आड़िया को समर्मा अब आउने बाचने का सरीत प्रिवेंचन के होला ट्रीटमेंट के होला रिवेंबर यो केवरेबुल डिजिस हो तरह यस वाटा बाचन बाचने उपायगरनों बेश प्रिवेंटिमेजर्स अन्टमिबा हिस्टोलाइटिका को केस मार जस्तो यो कंटामिनेटेट फूद एंड वाटा होने हो त्यो हिसाब ले प्रदुषित भोजन पानी वाटा बाचनु पढ़ने हो सर सफाई को कुरो मा ध्यान देनु पढ़ने हो सो यह हैरम वन बाइवन केके चाता वासिंग हैंड सोप एंड वाटा आफ्टर ट्वालेट चो बि गाप मायस का सिष्छ भू बस ना सक्षान लुग ना सक्षान सो कटिंग नेल्स रेगुलरली पनी योटा एफेक्टिव एस्टेप होना सक्षान उजिंग ब्वाइल वाटर और प्रपरली कूग्ड फूद रम्रटी पागे को भोजन रभर्षक यदी पानी मा शंका चाव तो इस आपले भोजन लाई शुरक्ति ठाउमा राखनू पढ़ने हो अनि अरको हो प्रपर सीवेज डिस्पोजल बनाले फिकल मैटर रम्रणी खाल टोखने रा पूरिनू पढ़ने अत्वा यूज ओफ सेप्टी ट्वाइलेट्स यासरी सरसफाय का कुराहरू मा ध्यान द यूज इए इंफेक्शन लागी हाले था बने सजेस्टेट एफेक्टिव ड्रॉक्ति ट्रॉक्ति ट्रॉक्ति अर्टेट्में अटेब्रिन, अक्रानल, मेत्रोनिदाजल, और क्लोरोग्विन। हावेवर, यसको लागी, फिराज जोलिडन इस प्रिफर दिन चिल्रेन, अज इस अधस अधसे अप्रेट्स, कम साइप्ट बला जोन मेदिशन हो, फिराज जोलिडन यो बधी पपललर जेकिंचार्बा, प्रिफर करिंचा बच्चाहरू को लागी यह सब GRD या लैमलिया को समद मां बेसिक कंसेप्ट और करिब करिब सफिसेंट परियो जब एक्जाम मां सोचन पर्टिकुलर पॉइंट सरु सोदना सक्षन जुन पॉइंट मां सोचन ती सब डिस्क्राइब गरने हो और इनियो लाई एक तो ती सरसरी हेडने हो ने जी आरडिया को सिस्टमेटिक पोजीशन दिहान मां राखने प्रोटो जुगा को मेंबर हो हैवित हैवित है डिस्टिबुशन को समद मां है यो डेवलोपिंग कंट्री मां बढ़ी बेतिने तरह कॉस्मोपॉलिटन डिस्टिबुशन और मोर कमन एमंग चिल्रेंस चिल्रेंस मोर्फोलोजी को हिसाब लेहरने ओपने यो द्योटा रूप मां फैटाउंचन यूनिसोलर पारासाइट हो ट्रोफोजवाइट स्टेज फीदिंग स्टेज हो रहा सिस्टिक स्टेज इन्फेक्टिव स्टेज हो लाइफ साइगी लाहरने येसको जीवन योटे होस्ट मां पूरा होंचन मोनोजेनेटिक इन नेचर आपनो जीवन चक्रमा अत्वा आपनो जीवन खालमा येसलिए लोंगिचुनल बाइनरी फीजन बाठा आपनो संख्या बर्हाऊने काम करचन सिस्टिक स्टेज अन्फ्रू कंडिशन मा तैयार होंचन जुन जाहें दे अन्फेर कंडिशन मा ध्यान मा पटोनी आपनो जाहें लोग लाएं जी इस पारसाइड गया था आपनो संख्यों प्रासाइड रोग हो नाम जी आपनोग अन्फिर शुन जीवन पानो नहीं घरहां प्राप्राप्लम स्बीच्ट ग्र्ट दिप्रमा नेल आपक्रीप्र अध्वा त्यो जुन अमीवी साइड शरू छन। प्रोट जुवन शरू को लागी प्राया यूजुने मेट्रो निटाजोल यहां पन इफेक्टिव हो। आजलाए जियाडिया को सवन मा यतिने हामी आपनो नेक्ट वीडियो मा और को पारासाइट लिये रा फेरी आउने जो आउने वीडियो मा छिटे भेटोला आजलाए यतिने धन्यवाद।